हाय दोस्तों, आप देख रहे हैं Guru Jeet Vlogs और आज हम बात करने वाले हैं top 10 200cc bikes के बारे में। दोस्तों जो BS6 में लॉन्च हो चुकी हैं और 2020 में बहुत ज़्यादा सेल और डिमांड पे भी चल रही हैं। दोस्तों 200cc जो पावर होता है ना, वो उसमें आपको बजट फ्रेंडली मिल जाती है एंड दोस्तों माइलेज अच्छा मिल जाता है, उसमें आपको पिकअप एंड परफॉर्मेंस अच्छा मिल जाता है, फीचर्स अच्छे मिल जाते हैं, लुक एंड डिज़ाइन अच्छा मिल जाता है। तो दोस्तों एक पावर पैकेज होता है 200cc। तो कौन सी है मेरी टॉप 10 लिस्ट, वो जल्दी से बात कर लेते हैं। अगर इनमें से कोई भी मॉडल आपके पास है ना तो मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा, और इनके अलावा अगर आपको कोई ऐड करना है तो वो भी मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। तो जल्दी जानते हैं टॉप 10 लिस्ट। दोस्तों 10 नंबर पे है Bajaj Avenger Cruise 220 model and इसमें हम बात करने वाले हैं टोटली Seedhi Baat, इसमें हम प्रो एंड कॉन्स और जो की फीचर्स होते हैं ना उसको ही हाईलाइट करेंगे। बाकी स्पेसिफिकेशन जनरल्स जो हैं उसको बोल के मैं पकाना नहीं चाहता आप लोगों को। तो जल्दी से जानते हैं इसे की फीचर्स। तो दोस्तों उसका जो स्टाइल है, उसका डिज़ाइन है, वो टोटली क्रूज़र टाइप का दिया हुआ है, तो उसमें आप क्रूजिंग जो है ईजिली कर सकते हैं। फर्स्ट की फीचर। और सेकंड जो है इसमें DTSI engine आता है 220cc का, वो भी बहुत अच्छा है और बजाज का D T S, D T S I जो इंजन है वो सक्सेसफुल रहा भी है। एंड लोअर सिटिंग हाइट, दोस्तों फीमेल राइडर हो या मेन शॉर्ट जो शॉर्ट हाइट पीपल्स होते हैं ना, उनके लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छी बाइक है। 6 से प्लस अगर हाइट है ना तो इसको चलाने में थोड़ा प्रॉब्लम आ सकती है, मगर अंडर 6 जितनी भी हाइट्स हैं उनमें ये मस्त परफॉर्मेंस देती है। दोस्तों इसमें जो कंसोल आता है, जो फीचर आता है, वो मल्टीपल डिजिटल कंसोल आता है। लॉन्ग वाइजर सामने की तरफ मिल जाता है, जिससे कि आपको सामने से जो विंड आ रही होती है ना वो आपको राइडिंग के टाइम पे परेशान बिल्कुल नहीं करती है। एंड सीट जो आता है वो थोड़ी सी लंबी आती है, तो आप ईजिली कंफर्टेबल बैठ सकते हैं इस पर। एंड पीलियन के लिए बैक रेस्ट दिया हुआ है, LED DRL दिए हुए हैं, क्लासिक राउंड, राउंड शेप के इंडिकेटर्स दे रखे हैं। ये सब इसके की फीचर्स में आते हैं दोस्तों। एंड इसके प्रो एंड कॉन्स के बारे में बात करें तो प्रोज जो हैं इसके अंदर यूनिक डिज़ाइन, पहले तो यूनिक डिज़ाइन मैं मानूंगा वो चीज़, एंड कंफर्टेबल राइड कर सकते हैं, इकोनॉमिकल मतलब एकदम इसका जो माइलेज एवरेज है वो भी आपको अच्छा मिल जाता है। एंड BS6 compliance को टोटली, टोटली मैच करती है। कंफर्टेबल सिटिंग जैसे जो मैंने ऑलरेडी बता दिया, लोअर सिटिंग हाइट जो शॉर्ट हाइट पीपल हैं वो भी इजीली राइड करते हैं। तो ये इसके प्रोज हैं। इसके कॉन्स की बात करें, थोड़ा सा जो टॉप एंड परफॉर्मेंस है ना वो थोड़ा कॉम्प्रोमाइज़ होता है, एंड थोड़ी सी बिल्ड क्वालिटी भी थोड़ा सा प्रॉब्लम है, क्योंकि उसमें रस्टिंग का प्रॉब्लम जो है और बाकी इंजन से लेके भी थोड़ा सा बहुत प्रॉब्लम जो है इस मॉडल में देखा जाता है। और रेयर में आपको डिस्क ब्रेक नहीं मिल रहा है, जो कि कंट्रोल पार्ट में और क्रूजिंग में इंपॉर्टेंट होता है। दोस्तों ये थ्री जो पॉइंट है ना कॉन्स के, इसके वजह से ही थोड़ा सा ये अंडर रेटेड बाइक हो जाती है। दोस्तों 9 नंबर पे है हीरो के एक्सट्रीम 200 आर मॉडल एंड इस मॉडल का अगर एक्स शोरूम प्राइस की बात करूं तो 93,000 के आसपास पड़ जाता है। एंड अगर की फीचर्स हाईलाइट करें तो दोस्तों मस्कुलर स्टाइल मिल जाता है, थोड़ा सा हैवी लुक देती है बाइक, बट इसका जो एक्चुअल में जो वेट है उतना ज़्यादा हैवी नहीं है। इसका जो फ्रेम है वो लाइट एंड स्टडी फ्रेम दिया है, 7 एडजस्टेबल मोनोशॉक मिल जाता है। इंजन जो मिल रहा है हाई टॉर्क इंजन मिल जाता है आपको, जिसमें पावर डिलीवरी अच्छी मिल जाती है दोस्तों, ऐसा कहा जाता है। सिंगल चैनल एबीएस मिल रहा है रेडियल टायर के साथ, अलॉय व्हील ट्यूबलेस टायर आपको मिल रहा है, एलईडी डीआरएल्स मिल रहे हैं, इलेक्ट्रिक स्टार्ट और किल, किल स्विच के साथ में आपको ये मिल जाता है। ये इसके key features हैं। अगर pros एंड कॉन्स की बात करें जो कि इंपॉर्टेंट होता है अगर आप बाय करने जा रहे हैं इसको, तो कॉम्पिटेटिव प्राइस मिल जाता है मार्केट में, आपको ज़्यादा कंपेयर करने की जरूरत नहीं पड़ेगी प्राइसिंग को लेके। हाई टॉर्क आउटपुट मिल जाता है इंजन का, और दोस्तों कंफर्टेबल राइडिंग मिल जाती है। सिटिंग पोजीशन जो है इसका बहुत ही अच्छा है, कंफर्टेबल सिटिंग अच्छी मिल जाती है। Double disc sorry single disc के साथ में आपको लाइट वेट बाइक मिल जाती है दोस्तों। अगर कॉन्स की बात करें तो अगेन थोड़ा सा फिंगर पॉइंटिंग है इसके इंजन पावर डिलीवरीज को लेके, अंडर पावर कहा जाता है इसके बाइक इंजन को। एंड नो एलईडी हेडलैम्प्स, ये एक uh, छोटा सा प्रॉब्लम है जो अभी अपग्रेड होना चाहिए, क्योंकि धीरे धीरे जो है एलईडीज़ पे लोग स्विच कर रहे हैं। एंड दोस्तों नो फुल्ली डिजिटल जो है इसका इंस्ट्रूमेंटल क्लस्टर है, तो उसको उसमें फीचर की थोड़ी कमी है। एंड आउटडेटेड डिज़ाइन, बहुत टाइम से यही डिज़ाइन जो है आ रहा है, इसमें कोई ऐसा मॉडिफिकेशन नहीं किया हुआ है। छोटे मोटे जो है थोड़ा सा प्लास्टिक पार्ट जो है वो ऐड किए हुए हैं, इसीलिए जो मॉडल है वो नाइन नंबर पर है। जल्दी चलते हैं एट नंबर पर। दोस्तों नंबर एट पे है हीरो की एक्सट्रीम 200S model. And दोस्तों ये मॉडल भी बहुत ज़्यादा डिमांड किया है, लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद भी आ रहा है, because इसका स्पोर्टी जो डिज़ाइन है वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा और अट्रैक्टिव लग रहा है लोगों को। दोस्तों 1.1 लाख का इसका एक्स शोरूम प्राइस है। अगर 200 सीसी का जो इंजन इसके अंदर डाला हुआ है उसका पावर डिलीवरी जो है वो भी ठीक ठाक है दोस्तों। डिस्क ब्रेक के साथ में आ रहा है, फुल्ली एलईडी हेडलैम्प है इसका, और दोस्तों एलईडी टेल लैम्प दिया हुआ है इसके अंदर, और डिजिटल इंस्ट्रूमेंटल क्लस्टर भी दिया हुआ है, स्मार्टफोन कनेक्टिविटी भी है इसके अंदर key features में। दोस्तों ऑटो हेडलैम्प ऑन भी दिया हुआ है एंड गियर पोजीशन इंडिकेटर भी है और लाइट बॉडी वेट है। दोस्तों ये सारे जो हैं इसके अंदर key features दिए हुए हैं। pros एंड कॉन्स की बात करें तो दोस्तों फुल्ली फेरी डिज़ाइन, दोस्तों इसका कवर्ड डिज़ाइन जो है वो इसके प्रोज में आता है। लाइट वेट बाइक है, value for money का टैग दिया हुआ है दोस्तों इसको, एंड गुड सर्विस नेटवर्क, इसका सर्विस नेटवर्क भी एक प्रोज होता है दोस्तों, क्योंकि, क्योंकि अगर आप कई बार बाइक ले लेते हैं उसका सर्विस नेटवर्क नहीं मिलता है, तो इसमें ऐसा प्रॉब्लम बिल्कुल नहीं आना है। लो मेंटेनेंस कॉस्ट मिल जाता है, एलईडी लाइट्स मिल जाती हैं, डिजिटल कंसोल मिल जाता है। ये इसके प्रोज हैं। अगर कॉन्स की बात करें तो दोस्तों इसमें मीडियोकर परफॉर्मेंस, इसकी जो इंजन का परफॉर्मेंस है ना ओवरऑल जो दिया हुआ है वो मीडियोकर है, मतलब मीडियम टाइप का दिया हुआ है। अंडर पावर इंजन कहा जाता है। सिक्स गियर का अभी भी इसमें लेग कहा जाता है कि थोड़ा सिक्स गियर होता तो इसका पावर जो है और भी यूटिलाइज कर सकते थे। तो दोस्तों ये इसमें कॉन्स है, मतलब कॉन्स उतने ज़्यादा नहीं है जितने प्रोज हैं। तो सेवन नंबर पे आता है पल्सर 220F model. And ये मॉडल बहुत सारे राइडर्स को बहुत पहले से पसंद आ रहा है, अभी भी यंगस्टर्स को बहुत ज़्यादा पसंद आता है। एंड दोस्तों इसमें अगर प्राइसिंग की बात की जाए तो 1.19 लैक्स के आसपास में इसका एक्स शोरूम प्राइस है। एंड key features को अगर हाईलाइट करूँ तो दोस्तों इसका फ्रंट जो हेडलाइट जो प्लास्टिक पार्ट है ना वो राइडर्स को बहुत ज़्यादा हैवी लुक लगता है, फ्रंट से आते वक्त एक अट्रैक्टिव लुक देता है। इसका डिज़ाइन बहुत राइडर्स को पसंद आता है। D T S I B S six engine आता है, कंफर्टेबल सीट आ जाती है। एंड दोस्तों डिस्क ब्रेक के साथ में ट्यूबलेस टायर, अलॉय व्हील्स और सिंगल चैनल एबीएस भी आपको इसमें मिल रहा है, स्पोर्टी एग्जॉस्ट मिल जाते हैं, स्पोर्टी स्प्लिट सीट ऑफ मिल जाता है आपको, एंड एलईडी टेल लाइट मिल रहा है और एलईडी डीआरएल के साथ में आपको ये मिल रही है मॉडल। अगर प्रोज एंड कॉन्स की बात करें जो कि इंपॉर्टेंट है तो दोस्तों प्रोज इसमें बहुत सारे हैं। फ्रंट जैसे मैंने बताया कि इसका डिज़ाइन जो है राइडर्स को बहुत पसंद आता है। एंड दोस्तों इसका जो इंजन है ना, D T S I engine, वैसे भी आपको मालूम है कि बजाज का बहुत ही अच्छा इंजन है और मैक्सिमम जितनी बजाज की बाइक है सब में D T S I engine ही लगता है, तो वो भी एक अच्छा प्रोज है। एंड दोस्तों डिसेंट पावर आउटपुट मिल जाती है, गुड फॉर लॉन्ग राइड, मतलब जो कंफर्टेबल सीट है वो मिल जाती है, इवन एवरेज मिल जाता है। इकोनॉमिक जो है उसका स्पेयर पार्ट का कॉस्ट है, मतलब ओवरऑल मेंटेनेंस कॉस्ट भी इसका कम है। एंड दोस्तों जो हेडलाइट का जो मतलब बोलते हैं ना कि लुमिनस बोलते हैं, जो आपको फोकस होता है वो भी बहुत अच्छा मिल जाता है। कॉन्स की बात की जाए तो अभी भी डिज़ाइन जो है, देखिए एक टाइम बाद डिज़ाइन जो है धीरे धीरे ओल्ड होने जाता है क्योंकि मार्केट में भी कंपटीशन बहुत बढ़ रहा है, तो उसका डिज़ाइन जो है अभी थोड़ा आउटडेटेड हो चुका है। एंड दोस्तों थोड़ा सा आपको इसमें इंजन में आपको नॉइज़ सुनने को मिलती है। एंड अगेन थोड़ा फीचर्स थोड़े से अभी भी कम है कंपेयर टू कॉम्पिटिशन। अभी कॉम्पिटिशन 200 सीसी में देखेंगे, आगे जो मॉडल्स आएंगे तो आपको पता चलेगा फीचर्स में भी थोड़ा सा अभी इसमें कमी है। तो अगर ये कर देती है बजाज तो ये मॉडल जो है अभी भी अपग्रेड हो सकता है। तो दोस्तों चलते हैं अपने सिक्स नंबर के ऊपर। तो सिक्स नंबर पे है हीरो की on road off road bike Xpulse 200 cc BS6 model. And दोस्तों ये मॉडल का जो प्राइसिंग है ना 1.15 लाख के आसपास में एक्स शोरूम प्राइस पड़ जाता है। अगर इसके key features अगर हाईलाइट करूं तो दोस्तों एडवेंचर टूरर डिज़ाइन बनाया हुआ है, इसका ग्राउंड क्लियरेंस जो है वो अच्छा आपको मिल जाता है, मतलब इंडियन रोड पे और ऑफ रोड तो ईजिली कर सकते हैं। 200 सीसी का एफआई इंजन मिल जाता है, लॉन्ग ट्रैवल सस्पेंशन मिल जाता है आपको, एलसीडी कंसोल मिल जाता है विथ स्मार्टफोन कनेक्टिविटी, मतलब फीचर्स भी फुल्ली भरे हुए हैं, टर्न बाय टर्न जो है नेविगेशंस भी है इसके अंदर। और दोस्तों इसके अंदर एलईडी आपको हेडलैम्प मिल जाता है, अपसेट एग्जॉस्ट मिल जाता है, डुअल पर्पस टायर्स मिल जाते हैं, एलईडी टेल लैम्प मिल जाती है, कंफर्टेबल सीट्स, मतलब ये सारे जो हैं फीचर्स आपको इस मॉडल मिल रहा है। मतलब हीरो ने अभी इसमें बहुत ज़्यादा अच्छा वर्क किया हुआ है। दोस्तों इसके प्रोज एंड कॉन्स की अगर बात करें तो प्रोज देख लेते हैं। बजट में ये पहले तो बजट एडवेंचर बाइक मिल जाती है आपको लो बजट में, एंड uh, इसका प्राइस टैग जो है ग्रेट प्राइस टैग दिया गया है इसको। सेगमेंट में फर्स्ट फीचर्ड मतलब सेगमेंट में दिया हुआ है जो लो कॉस्ट में आपको मिल रहा है, एफआई इंजन मिल रहा है, एवरेज आपको अच्छा मिल जाता है, सस्पेंशन आपको अच्छे मिल जाते हैं इसके, टायर्स के जो डायामीटर है वो लॉन्ग साइज में, डिस्क ब्रेक ऑप्शन मिल रहा है, मतलब ये सारे जो है इसमें प्रोज हैं। अगर कॉन्स की बात की जाए तो इसमें पावर की थोड़ा सा इसमें फिंगर पॉइंटिंग की गई है, थोड़ा अंडर पावर जो है 200 सीसी के हिसाब से उतना पावर डिलीवरी नहीं कर रहा। और उसका जो एलईडी हेडलैम्प्स है, ऑब्वियसली स्टॉक हेडलैम्प्स तो उतना ज़्यादा पावर नहीं देते, तो वो इसमें भी प्रॉब्लम आ रहा है। सिक्स गियर के जो है वो थोड़ी सी कमी कही कही जा रही है, अगर सिक्स गियर होता तो थोड़ा सा टूरिंग में और ज़्यादा हेल्प मिल जाती स्पीडिंग में।
और not for highway cruiser, highways के लिए थोड़ा सा इसमें कहा गया है कि हाईवेज में उतना अच्छा नहीं मिलता। एंड दोस्तों वाइब्रेशन देखा गया है सिक्स थाउजेंड आर पी एम पे। तो ये सारी चीज़ें जो हैं कौन से हैं, इसके वजह से सिक्स नंबर पे है, वरना इसका पूरा पोटेंशियल था कि टॉप पे जा सकती है। तो चलिए जल्दी चलते हैं अपने फिफ्थ नंबर के ऊपर। दोस्तों फिफ्थ नंबर पे आती है TVS Apache RTR two hundred CC four V model and ये मॉडल के अलग ही फाइन फॉलोइंग है दोस्तों। एंड इसकी अगर प्राइसिंग की बात की जाए तो one lakh twenty seven thousand के आसपास में एक्स शोरूम प्राइस पड़ जाता है। एंड दोस्तों इसके अगर की फीचर्स को अगर हाईलाइट करें तो स्टाइलिश नेकेड डिज़ाइन मिल जाता है, फ्यूल इंजेक्टर के साथ में लिक्विड कूल मिल रहा है, रेसिंग ट्यून्ड मत स्लीपर क्लच मिल रहा है। स्लीपर क्लच एक बहुत अच्छा फीचर होता है दोस्तों। और फुली एलईडी हेडलाइट मिल जाता है, डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिल जाता है, इनबिल्ट नेविगेशन मिल रहा है, स्मार्टफोन की कनेक्टिविटी मिल रही है इसके अंदर, and crash alert system, dual channel ABS with RLP, rear lift protection बोलते हैं, कंट्रोल आपको मिल रहा है, प्रीमियम फिनिश सीट आपको मिल रही है, डबल बैरल एग्जॉस्ट मिल रहा है। ये सारे फीचर्स मतलब लोडेड है दोस्तों, फुली लोडेड मॉडल है। मगर अभी भी मुझे लगता है कि इंडिया में जो टीवीएस है ना वो थोड़ा सा अंडररेटेड है हल्का सा। अब जल्दी से बात कर लेते हैं प्रोज एंड कॉन्स की। तो दोस्तों इसका स्टाइल एंड डिज़ाइन राइडर्स को बहुत पसंद आता है, फ्यूल इंजेक्टर जो है डबल ड्यूल चैनल एबीएस जो है वो बहुत पसंद आता है, एंड फ्यूल इकोनॉमिक भी है। एंड इसके जो सेगमेंट में फर्स्ट जो है फीचर्ड बाइक कही जाती है, स्लीपर क्लच ऑप्शन जो कि मैंने बताया कि अच्छा फीचर होता है। एंड अगेन जो कॉन्स लग रहा है दोस्तों थोड़ा सा अंडर पावर, अगेन 200 सीसी का इंजन जो है ना वो थोड़ा सा अंडर पावर है। इसके अलावा कोई भी इसके अंदर कॉन्स नहीं है। तो मतलब ये फिफ्थ नंबर जो है ना फुल्ली डिजर्व करने वाली बाइक है। तो जल्दी चलते हैं फोर्थ नंबर के ऊपर। दोस्तों फोर्थ नंबर पे आ रही है Bajaj Pulsar N S two hundred model and B S six compliance को टोटली मैच करता है। इसका जो प्राइसिंग आ रहा है वन पॉइंट ट्वेंटी एट लैक्स के आसपास में एक्स शोरूम प्राइस आ रहा है। अगर बात कर लें जल्दी से की फीचर्स के बारे में तो muscular design, powerful engine, fuel injector, liquid cool engine and light weight इसका चेसी आता है, सिंगल चैनल एबीएस का डिस्क ब्रेक मिल रहे हैं, डिजिटल एनालॉग इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिल रहा है, टेल लाइट जो है उसके एलईडी मिल रही है आपको, एंड इसमें क्विल स्विच का ऑप्शन भी है दोस्तों। और दोस्तों अगर इसके प्रोज एंड कॉन्स बात करें जो कि इंपॉर्टेंट हैं तो पावरफुल इंजन मिल रहा है, पैची परफॉर्मेंस मिल रही है आपको, हैंडलिंग गुड हैंडलिंग मिल जाती है, कंफर्टेबल राइड मिल जाती है, इकोनॉमिक्स एवरेज मिल जाती है आपको, लाइट वेट बाइक मिल जाती है। दोस्तों कॉन्स की अगर बात करें तो डिज़ाइन थोड़ा सा आउटडेटेड हो चुका है अभी इसका, थोड़ा सा फिंगर पॉइंटिंग की जा रही है इंजन नॉइज़ को लेके, एंड अभी भी एक फीचर्स को लेके थोड़ा सा कहा जा रहा है कि अभी थोड़ा सा और इक्विप्ड करना पड़ेगा इस बाइक को, अदरवाइज मॉडल जो है अभी बहुत ज़्यादा डिमांड में है। तो चलिए चलते हैं अपने नंबर थ्री पे। दोस्तों नंबर थ्री पे है Bajaj Pulsar R S two hundred model and इस मॉडल का जो प्राइसिंग है वन पॉइंट फोर्टी एट लैक्स आसपास एक्स प्राइस पड़ रहा है। की फीचर्स जल्दी से जान लेते हैं। इसका फेयर जो डिजाइन है वो राइडर्स को बहुत पसंद आता है, पावरफुल इंजन मिल रहा है, फ्यूल इंजेक्टर मिल रही है, लिक्विड कूल मिल रहा है, ड्यूल चैनल एबीएस के साथ में डिजिटल एनालॉग कंसोल मिल रहा है एंड साइड से इंडिकेटर है इसके अंदर, अलॉय व्हील के साथ में ट्यूबलेस टायर मिल रहे हैं, ड्यूल प्रोजेक्टर मिल रहा है जो फ्रंट से बहुत ही अच्छा लगता है, एलईडी टर्न इंडिकेटर्स मिल रहे हैं और टेल लाइट भी जो है वो एलईडी आपको मिल रहा है। तो ये तो हो गए की फीचर्स जो हाईलाइट होते हैं एंड जो प्रोज एंड कॉन्स हैं जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है वो भी बस जान लेते हैं। तो प्रोज में पावरफुल इंजन मिल रहा है, फ्यूल इंजेक्टर मिल रहा है, वो तो BS6 कंप्लायंस में है ही दोस्तों, एंड गुड परफॉर्मेंस मिल रही है और इकोनॉमिक आपको इसमें माइलेज वाइलेज मिल जाती है और कंफर्टेबल राइड मिल जाती है, एफिशिएंट ब्रेकिंग है और कॉम्पिटिटिव प्राइस का इसको टैग दिया गया है दोस्तों। कॉन्स की बात करें तो दो ही चीज़ें, बस एक इंजन नॉइज़ को लेकर थोड़ा सा प्रॉब्लम आ रहा है, थोड़ा सा जब हम गियर शिफ्टिंग करते हैं तो उसका थोड़ा सा नॉइज़ है एंड थोड़ा सा टायर है वो थोड़ा सा भी जिस तरह से शेप बनाया गया उसका थोड़ा सा ब्रॉड करना चाहिए था, 130 का टायर दिया हुआ है। तो चलिए जल्दी से जानते हैं सेकंड नंबर पे। तो सेकंड नंबर पे है KTM का RC two hundred C C model and KTM की तो अलग ही फैन फॉलोइंग है, बहुत सारे राइडर्स जो हैं KTM bikes को बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। एंड दोस्तों इसका जो प्राइसिंग पड़ रहा है वो है 2 लाख के आसपास में एक्स शोरूम प्राइस है। एंड दोस्तों इसका अगर की फीचर्स को हाईलाइट करें तो इसका जो लुक एंड डिजाइन है वो राइडर को बहुत ज़्यादा पसंद है। पावरफुल इंजन आ जाता है आपको, बॉस का फ्यूल इंजेक्टर मिल जाता है, बॉस का EMS मिल जाता है दोस्तों, liquid cool engine, light weight chassis मिल जाता है, अप साइड डाउन फ्रंट स्पोक मिल जाता है, फ्रोक्स जो होते हैं, एंड जो बॉश कंपनी का डुअल चैनल ABS मिल जाता है, alloy wheel and aluminium swing arm मिल जाते हैं, डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिल जाता है आपको एंड ड्यूल प्रोजेक्टर लैंप्स मिल रहे हैं, टर्न इंडिकेटर जो है वो भी LED हैं, side stand engine kill kills off switch मिल जाता है आपको। दोस्तों ये तो बहुत सारे फीचर्स हैं, अभी भी मैंने बहुत सारे फीचर्स मिस किए हैं इसके अंदर। एंड प्रोज एंड कॉन्स की बात की जाए तो डिज़ाइन बहुत ही पसंद आता है राइडर्स को इसका। एंड uh, दोस्तों दोस्तों जो है पावरफुल इंजन है, इसमें गुड परफॉर्मेंस मिल जाता है, प्रीमियम हार्डवेयर इक्विपमेंट जो यूज़ किए हैं, फीचर जो टोटली प्रीमियम यूज़ किए जाते हैं, गुड ब्रेकिंग परफॉर्मेंस मिल जाती है, हैंडलिंग जो है बहुत ही ईजी है, लाइट वेट बाइक मिल जाती है आपको। एंड अगेन अब बात की जैसे कॉन्स के बारे में जो कि आपको ज़्यादा ध्यान देना चाहिए वो है इसका एग्रेसिव सिटिंग पोजीशन। एंड दोस्तों इसका कंफर्टेबल जो पीलियन है ना उसका थोड़ा सा अनकंफर्टेबल होता है उसका सिटिंग पोस्चर, तो ये है। और smaller fuel tank, tank size को लेके भी बहुत सारी चीज़ें हैं और हेडलैम्प जो है वो एलईडी नहीं दिया हुआ, तो ये सारे जो हैं इसके अंदर कौन से हैं। तो जल्दी चलते हैं अपने नंबर वन पे। दोस्तों नंबर वन पे आता है KTM का Duke 200 cc model and Duke model जो है यंगस्टर्स को बहुत ही पसंद आता है। एंड अगर इसकी प्राइसिंग की बात की जाए तो 1.77 लैक्स के आसपास में एक्स शोरूम प्राइस पड़ता है। एंड दोस्तों अगर इसे की फीचर्स को हाईलाइट करूं तो दोस्तों इसका एग्रेसिव जो है सिटिंग डिजाइन जो है, इसका ओवरऑल डिजाइन जो है इसका राइडर्स को बहुत ज़्यादा पसंद आता है। Powerful engine, fuel injector, liquid cool engine, light steel chassis मिल जाता है, एल्यूमिनियम स्विंग आर्म मिल जाते हैं, अप साइड डाउन फ्रोक्स मिल जाते हैं, इसमें सस्पेंशन जो है फ्रंट सस्पेंशन बॉस के ड्यूअल चैनल एबीएस मिल जाते हैं दोस्तों, डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिल जाता है, रेडियल टायर्स मिल जाते हैं, ट्यूबलेस टायर्स मिल जाते हैं एंड डिजिटल सॉरी एलईडी डीआरएल्स मिल जाती हैं इसको आप में, एलईडी जो इंडिकेटर्स हैं वो भी मिल रहे हैं आपको, side stand engine cut off switch मिल जाता है दोस्तों। तो ये सारे जो हैं इसमें की हाईलाइटेड फीचर्स हैं। प्रोज एंड कॉन्स की बात करें तो प्रोज में पावरफुल इंजन है, स्टाइलिश डिज़ाइन है, पावरफुल परफॉर्मेंस है एंड ग्रेट हैंडलिंग है, प्रीमियम इक्विपमेंट्स जो है, फीचर जो यूज़ किए हैं वो अच्छे हैं एंड वाइड टायर मिल जाता है, वन फिफ्टी एम एम का इसमें वाइड टायर मिल जाता है ड्यूल चैनल एबीएस के साथ में। एंड अगर इसके कॉन्स की बात की है तो थोड़ा सा प्राइस टैग जो है ऑब्वियसली कंपटीशन के हिसाब से मार्केट में प्राइस जो है थोड़ा सा प्रीमियम दिया हुआ ज़्यादा हाई है, हीटिंग का इशू दिया जा रहा है एंड फ्यूल एफिशिएंट नहीं कहा जा रहा है, एवरेज जो है उसका थोड़ा सा कम है दोस्तों। इसके अलावा सारी जो फीचर्स हैं KTM के बहुत ज़्यादा राइडर्स को पसंद आते हैं। आई होप दोस्तों आपको वीडियो बहुत ज़्यादा हेल्पफुल लगी होगी एंड आपने top 10 200cc bikes में आपको कौन सा आपके पास बाइक है वो मुझे जरूर बताइए। एंड दोस्तों आपको कौन सी बाइक अच्छी लगती है वो भी मुझे बता सकते हैं। एंड अगर आपको लिस्ट में कोई मॉडिफिकेशन करना है तो वो भी मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए। एंड दोस्तों यहाँ वीडियो को एंड करते हैं, ख्याल रखिए, ध्यान रखिए और देखते रहिए Guru Jeet Vlogs. ऐसी बहुत सारी इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ आपके लिए आती रहेंगी। बाय।